हेलो दोस्तों, तो अगर आप भी ब्रेकफास्ट में कुछ हेल्दी और टेस्टी ऑप्शन की तलाश में हैं तो ये वाले Veg daliya pulao की रेसिपी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। मुश्किल से 15 से 20 मिनट में बन जाते हैं और आप देख सकते हैं कि ये वाले पुलाव एकदम खिले-खिले बने हैं और हेल्थ बेनिफिट इसके बहुत ज़्यादा हैं, तो बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए क्या करेंगे कि एक कढ़ाई लेंगे, उसे मीडियम से लो फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसके बाद इसमें एक चौथाई कप के करीब daliya ऐड कर देंगे। और इसे अब क्या करेंगे कि इसे ऐसे ही मीडियम से लो फ्लेम पर 3 से 4 मिनट तक ऐसे ड्राई रोस्ट करेंगे। आप चाहें तो आधा चम्मच के करीब इसमें घी ऐड कर सकते हैं। तो ऐसे ही इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि ये जले नहीं। और ऐसा करने से क्या होगा कि जो पुलाव है वो एकदम खिले-खिले बनेंगे, आपस में चिपकेंगे नहीं। तो इसलिए इसे रोस्ट करना बहुत ज़रूरी है। और जैसे इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे, तब हम क्या करेंगे कि गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक बाउल या कटोरी में निकाल लेंगे। और उसके बाद सेम कढ़ाई में 2-3 चम्मच तेल गरम करेंगे। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसमें आधा चम्मच के करीब जीरा डालेंगे, एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, 1 इंच के करीब बारीक कटी हुई अदरक, 2 से 3 बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और 6 से 7 करी पत्ता ऐड करेंगे। और इसके बाद अब इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से प्याज के गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। इसमें जो भी चीज़ें आप नहीं पसंद करते, जैसे कि अदरक और लहसुन, तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। और जैसे ही प्याज जो है अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब हम क्या करेंगे कि इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। अब इसके साथ ही यहाँ पर ही हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। वेजिटेबल्स आप अपने पसंद की कोई भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने गाजर, शिमला मिर्च, मटर, आलू और टमाटर ऐड किए हैं। आलू मैंने उबाल कर ऐड किया है क्योंकि कच्चा आलू पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, इसलिए यहाँ पर मैंने आलू को उबाल कर ऐड किया है। अब क्या करेंगे कि इसे अच्छे से मिक्स करते हुए 1 से 1.5 मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि मसाले जो हैं थोड़ा सा भुन जाए। तो ऐसे इसे लगातार चलाते रहेंगे और जैसे ही मसाले जो हैं अच्छे से भुन जाएंगे, तब हम क्या करेंगे कि इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढककर 1 से 1.5 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, जिससे कि जो सब्जियां हैं थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएं। तो जैसे ही सब्जियां जो हैं थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगी, तब हम क्या करेंगे कि इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो जब भी आप daliya बना रहे हो तो एक बात का ध्यान रखें कि हमेशा इसमें गर्म पानी ऐड करें। तो इससे क्या होगा कि daliya जो है आपस में चिपकेंगे नहीं और एकदम खिले-खिले बनेंगे। और यहाँ पर मैंने लगभग 1 कप के करीब पानी पहले ऐड किया है। इसके बाद इसमें क्या करेंगे कि जो हमने daliya भून के रखे थे वो ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और उसके बाद फिर बाकी का पानी ऐड करेंगे। इससे क्या होगा कि हमें पता चल जाएगा कि कितना पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी कम लग रहा है, तो लगभग आधा कप के करीब पानी मैं इसमें और ऐड कर दूँगी।
तो यहाँ पर लगभग एक चौथाई कप daliya को पकाने के लिए मैंने डेढ़ कप पानी का यूज़ किया है। अब इसे ढककर धीमी आंच पर दस मिनट तक पकाएंगे। बीच में लगभग पाँच से सात मिनट के बाद एक बार इसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर लगभग पाँच मिनट के बाद मैंने इसे चेक किया, अभी इसमें थोड़ा सा पानी है। daliya जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब क्या करेंगे कि इसे ढककर पाँच मिनट तक और पकाएंगे, जब तक कि इसका पानी जो है पूरी तरीके से सूख नहीं जाता। और यहाँ पर लगभग दस मिनट तक पकाने के बाद हम क्या करेंगे कि इसका ढक्कन हटा देंगे और आप देख सकते हैं कि daliya जो है पूरी तरीके से बनकर तैयार है। इसका जो भी पानी था वो पूरी तरीके से सूख चुका है और बहुत ही ज़्यादा ड्राई बने, एकदम खिले-खिले बने हैं। तो अब क्या करेंगे कि इसे ढककर ऐसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। और यहाँ पर हमारा Veg daliya pulao जो है सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर में कभी भी बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और इसे बनाना काफ़ी आसान है, आप देख सकते हैं। तो आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे कि नई वीडियोज़ के अपडेट आपको मिलते रहें।